खबर मंसौर से जहां बही पार्शनात स्कूल के चात्र चात्राओं ने लगा तार छटे दिन धरना प्रदिर्शन किया बताया जा रहा है कि स्कूल के शिक्षक संजय पंचोली को निलंबित कर दिया गया जिसको लेकर चात्र चात्राओं ने प्रदिर्शन किया वही मामले की सूशना मिलते ही प्रदेश के वित मंत्री जगदीश देवडा ने चात्र चात्राओं से मौके पर जाकर मुलाकात की जिसके बाद चात्राओं ने वित मंत्री से अपनी समस्याएं बताते हुए शिक्षक संजय पंचोली की पुना बहाली की मांग की साथी कहा कि जब सर की पुना बहारी नहीं हो जाती है तब तक पढ़ाई शुरू नहीं करेंगे संजे बच्चो लिए संस्क्रिट पढ़ाते हैं क्या उनको सस्पेंट करने हैं बाल करना है ठीक है बस राजकरवर दिए बस ठीक है राजिस्तान के बाद मध्यप्रदीश में भी लंपी वाइरस की दहशत फैल रही है प्रदीश की रतलाम जिले की गायों में इसके लक्षण देखे गए है मामला सेमलिया और बर्बोधना के आसपास के गाउं का है चहां 12 से जाद़ गाउयं में इसके लक्षण देखे गए ह गायों के शरीर में छोटी-छोटी गाठे होकर घाओ बन गए है हाला कि पशुचिकितसा विभाग ने पॉजिटिव केस की पुष्टी नहीं की है देखे रिपॉर्ट करना है नहीं अभी एक ग्राम सेमलिया है और नामली गवसादा है वहाँ पर दो चार पाट ऐसे मिलते लक्षण वाले केसे मिले हैं पर अभी चुकि हम सैंप्लिंग कर रहे हैं सैंपल को हम बोपाल बेजेंगे बोपाल से कंफर्मिशन के बाद ही पता पड़ेगा कि यह क् और सिंप्रोमेटिक उनका ठीटमेंट चालू है और रिकवर भी हो रहा है इसके लिए हमारी जो जिले में हमने एक रैपिड रिस्पॉंस टीम जिलाइस्ट्री बना दी है और हर बलॉक में हमने रैपिड रिस्पॉंस टीम बना दी है करमचारी यदिकारियों की वो सतत का कारण कैप्री पॉक्स वाइरिस है संक्रमित मखी मच्छर के काटने से फैलता है संक्रमण शुरुवाती एक सब्ताह में लक्षण नहीं दिखते हैं पश्वों के संपर्क में आने से होता है फैलाव एक पश्वों से दूसरे पश्वों में तेजी से फैलता है संक्रमण डॉक्टरू की माने तो मक्खी मच्छरू के काटने से पश्वों में लंपी संक्रमढ होता है जिसके बाद लंपी वाइरस तेजी से पश्वों को अपनी चपेट में ले लेता है वही लंपी वाइरस एक पश्वों से तूसरे पश्वों में तेजी से फैलता है जिसके चलते इसे फैलने से रोकना मुश्किल होता जा रहा है तो वही डॉक्टर पशुपालकों से लगतार पशु की साफ सफाई का विशेश ख्याल करने की अपील कर रहे हैं सबसे पहले तो यह है कि वो अपनी जो निकटम संस्ता है उसको इनफॉर्म करें है ना तो वो प्रपर एक जो टीटमेंट है वो दे सकेंगे और इसके अलावा स्वगंदा वगेरा है धनिया है और गिलोय है इस टाइप की जो अपनी आईवेटिक जो चीजें हैं यह भी काफी फैदा करती ही इमिनिल्टी बढ़ाने में तो यह भी उसको देना सुकर सकते हैं लंपी वाइरिस इसलिए ज्यादा खतरनाख है क्योंकि पशुओ के संक्रमित होने के बाद भी पहले सब्ताह तक पशुओ में कोई लक्षण नहीं दिखाई देते हैं आठवे नौवे दिन से हलके लक्षण दिखने शुरू होते हैं तब तक पशु कमजोर हो चुके होते हैं जिससे पशुओ पर संक्रमण का प्रभाव दिखने लगता है साथ ही संक्रमित मवेशी के पूरे शरीर पर गाठे हो जाती है और गाठे फूटने लगती है, जिससे बस का रिसाव होने लगता है फिर जख्मों पर मखी बैठती है और संक्रमित मखी तेजी से पश्वों को संक्रमित करती है लंपी वाइरिस के क्या क्या है लक्षण मवेशियों को शुरुवाती दिनों में बुखार आना आखों और नाख से पानी का रिसाव होना मवेशियों के मुह से लार निकलना पश्वों के श्वरीर पर नरम छाले पढ़ना पश्वों का खाना पीना कम कर देना दूद उत्पादन में कमी आना लंपी वाइरिस के प्रकूप को देखते हुए डॉक्टरों ने पश्वों के पश्वों की आवजवाही कम करने सारवजनिक चारागहा ले जाने से परहेज करने की सलहती है कोरोना का वीभथ से रूप देखने के बाद लंपी वाइरिस का तेज़ी से फैलाव लोगों और खासकर पशुपालकों के लिए परिश्वानी का सबब बनता जा रहा है इसके बावजूद देखना दर्चस्प होगा कि शासन प्रिशासन ने कोरोना महमारी के बाद सिस्टम को किस हद तक अपग्रेट किया है या यू कहें कि सामर्थ वान बनाया है रतलाम से राजेश पुरोहित के साथ टीम न्यूज स्टेट